हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A34 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के speaker की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के speaker में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके solution के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपके फोन का जो स्टेटस बार होता है ना, इसमें अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो इससे आपके speaker में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को बंद करके रखना है, ठीक है। और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है, अगर एयरप्लेन मोड चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद कर देना है। और अगर आपका mobile phone mobile phone silent mode पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से साइलेंट मोड से हटा देना फ़ोन को, ठीक है। ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फ़ोन के speaker में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ही है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता कि फ़ोन में अपडेट आया हुआ है, ठीक है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना, वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब इसके इस वाले पेज पे ना अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के speaker की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना यह है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो speaker होता है ना, फ़ोन के speaker को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के speaker में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण speaker की साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के speaker को ना आपको किसी ब्रश या कॉटन या किसी भी तरीके से हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या प्रेशर दबाव नहीं लगाना है speaker में, नहीं तो speaker के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, speaker बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो आपको speaker को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट कर देना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अपने मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्टली ना इस रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के speaker की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए।
या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन के speaker की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना अपने मोबाइल फ़ोन के, ठीक है। वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी, ठीक है, जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी solution बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना होगा, ठीक है।